तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मतवाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो हम बात करने वाले सुपर स्मैश 2022 एंड 23 match नंबर 19। अगर हम इस match की बात करें तो Auckland vs Wellington के बीच में खेला जाएगा। अगर हम यहाँ पे ऑकलैंड की बात करें तो जो इनकी परफॉर्मेंस है ना भैया बहुत अच्छी नहीं है, आ रहे हैं हार रहे हैं, एक आधा match जीता है बस गलती से जीता है। वेलिंगटन की बात करें जो इनकी शुरुआत हुई थी जबरदस्त हुई थी, बैक टू बैक तीन match जीते थे, लेकिन यहाँ पे पहुंचे match हार कर। तो क्या वेलिंगटन फिर से जीत की पटरी पर लौट जाएगा या जो ऑकलैंड होगा बोलेगा बहुत हो गया, अभी अपने को जीतना है, अभी हमारी बारी है। तो यही जानेंगे आज के इस वीडियो में कौन सी टीम जीतेगी match. तो सबसे पहले हम ये जानते हैं जब ये दोनों टीमें इससे पहले आमने सामने आई हैं तो किसने किसको ज़्यादा बारी दी है मात। तो अभी तक इनके बीच में इकतीस match खेलेगा जिसमें से ऑकलैंड ने सत्रह match जीता, वेलिंगटन ने जीता चौदह। अगर हम यहाँ पे देखें जो ऑकलैंड की टीम है ना बिल्कुल थोड़ा सा वेलिंगटन से बेहतर नजर आ रही है। सुपर स्मैश 2021 एंड 22 जो पिछले सीजन इनके बीच में दो match खेला गया था, दोनों टीमों ने एक एक match अपने नाम पे किया था, यानी पिछले सीजन मामला बराबरी का था। जनवरी के महीने में इनके बीच में दस match खेला गया जिसमें से सात match जीता ऑकलैंड ने, तीन match जीता वेलिंगटन ने। यानी जो जनवरी का महीना होता है ऑकलैंड की टीम वेलिंगटन के सामने बढ़िया परफॉर्मेंस करती है। फ्राइडे के दिन इनके बीच में चार match खेला गया जिसमें से तीन match जीता ऑकलैंड ने, एक match जीता वेलिंगटन ने। यानी फ्राइडे के दिन भी जो ऑकलैंड की टीम होती है वेलिंगटन के सामने बढ़िया परफॉर्मेंस करती है। लास्ट फाइव मुकाबले की बात करें तो ऑकलैंड ने एक जीता, वेलिंगटन ने जीते चार। मतलब लास्ट के पांच मुकाबलों में जो वेलिंगटन की टीम है ना उन्होंने जज्बात बदल दिए, वक्त बदल डाले, पता नहीं क्या क्या कर डाला, क्योंकि बहुत अच्छे से ली है किसकी, ऑकलैंड की। पांच में से चार वेलिंगटन जीता, बस ऑकलैंड को एक match जीतने दिया। तो वेलिंगटन फिर से क्या वैसी परफॉर्मेंस दोहरा पाएगा और करेगा मैदान फतेह, या जो ऑकलैंड है बोलेगा बहुत हो गया अभी ना सारी हारों का हमें लेना है बदला, चलो अपना जानते हैं। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्योंकि मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट नहीं करेंगे तो कोई बाहर से थोड़ी ना आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए। और क्या करना, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना तो मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फायदे में, तो आप पीछे क्यों, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग जो match है ना फ्राइडे ट्वेंटी जनवरी इंडिया टाइम अनुसार सेवन टेन, यानी बिल्कुल मॉर्निंग में जब हम रजाई में सो रहे होंगे ना तब ये सिक्का उछाल के match खेलने की तैयारी कर रहे होंगे। और ये जो match होगा John Davies Oval Queenstown में खेला जाएगा। यहाँ के मैदान पर अभी तक तीन match खेला गया, जिसमें से एक match में क्या रहा टारगेट डिफेंड, और दो match में क्या हुआ टारगेट चेज, मतलब चेज ज़्यादा हुए तीन मैचों में। और एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 163, एक सौ तिरसठ रन। टारगेट चेज की बात करें 155, 155 के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 match में से आठ match में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 171, 171 प्लस स्कोर बनेगा, दस match में से आठ match में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 155 से एक 171 के बीच में स्कोर होगा। आप समझ जाना जो मामला है ना, ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो match होता है ना वो थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है वो ग्रोस है। शुरू में तीन चार ओवर जो तेज गेंदबाज है उनको एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है, थोड़ा सा बॉल स्विंग करती है, तो शुरू में बल्लेबाजी करना मुश्किल होता है। लेकिन यहाँ की जो कंडीशन है वो बैटिंग कंडीशन है, जब बॉल की शाइनिंग खत्म हो जाती है तो जो बॉल होता है ना बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आता है। और यहाँ की जो बाउंड्री लेंथ है वो भी मीडियम है, इसलिए यहाँ पे जो match होता है वो मीडियम स्कोरिंग होता है, क्योंकि शुरू में रन बनते नहीं, बाद में रन बनना स्टार्ट हो जाता है। अगर हम आज के match में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो आपको 44 से 49 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 155 से 170 के बीच में देखने को मिल सकता है। वहीं अगर हम यहाँ के मैदान पर दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो ऑकलैंड ने दो match खेला और दोनों ही match हार गए, मतलब इनको ये मैदान है ना पसंद नहीं है, क्योंकि दो खेला दोनों हार गए। वेलिंगटन की बात करें तो पहली बार यहाँ पे आया है match खेलने, तो देखते हैं पहली पहली बार आया तो क्या कर लेगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे ऑकलैंड की, जिन्होंने छह match खेला, छह में से बस एक match जीता, चार match हार गए, एक match टाई रहा, इनके छह पॉइंट्स है। अगर हम इनकी बल्लेबाजी की बात करें, जो ऑकलैंड की बल्लेबाजी है ना, एक आधा match हटा दो, सभी मैचों में जो इनके बल्लेबाज है वो फ्लॉप है। गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी की भी वही कहानी है, एक आधा match में बढ़िया गेंदबाजी करी इनके गेंदबाजों ने, बाकी सभी मैचों में फ्लॉप है। जब भैया ऐसी कहानी रहेगी, एक match में अच्छा करोगे बाकी सभी मैचों में फ्लॉप हो जाओगे, तो match भी एक ही जीतोगे, बाकी सारे match तो हारने ही पड़ेंगे। वहीं दोस्तों बात करें वेलिंगटन की, तो इन्होंने भी छह match खेला, तीन जीता, दो हारे, एक match नो रिजल्ट रहा, इनके चौदह पॉइंट्स है। अगर हम इनकी बात करें तो जो शुरुआत हुई थी बहुत अच्छी हुई थी, जो भी बल्लेबाज आता था जबरदस्त बल्लेबाजी करता था, जो भी गेंदबाज आता था जबरदस्त गेंदबाजी करता था, लेकिन उसके बाद इनको पता नहीं क्या होगा, ऐसे लगने लगा जैसे हवा में उड़ने लगे और किसी ने इनको पंचर कर दिया। अभी पिछले दो match से धड़ाम नीचे, ना तो बल्लेबाजी अच्छी चल रही ना गेंदबाजी अच्छी चल रही, तो ये सोचेंगे ना यार फिर से कम बैक करते हैं, फिर से match जीतते हैं, नहीं तो फिर अपनी कहानी फिर से गड़बड़ हो जाएगी, अब गड़बड़ नहीं करना। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो कहीं ना कहीं जो वेलिंगटन की टीम है करंट परफॉर्मेंस के हिसाब से वो ज़्यादा बेहतर नजर आ रही है, ऑकलैंड थोड़ा सा फिसड्डी नजर आ रही है। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स match के बिहाफ पे कंपेरिजन करें तो ऑकलैंड ने अपने लास्ट के सिक्स match में दो match जीता, चार match हार गए। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है वन फोर्टी एट, एक सौ अड़तालीस रनों का, जो कि बढ़िया नहीं होता। गेंदबाजी एवरेज की बात करें eight point zero seven, eight point zero seven जो गेंदबाजी एवरेज होता है ना, ये थोड़ा सा बढ़िया होता है। वहीं दोस्तों वेलिंगटन की बात करें तो अपने लास्ट के सिक्स match में तीन match जीता, तीन match हारे। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 175, एक सौ पचहत्तर रनों का, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो 8.02, ये भी बढ़िया होता है। तो अगर हम यहाँ पे कंपेरिजन करें तो रिजल्ट में बिल्कुल इन्ना सा जो वेलिंगटन की टीम है वो ऑकलैंड से बेहतर नजर आ रही है, लेकिन बल्लेबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे जो वेलिंगटन की टीम है ना बहुत ही ज़्यादा बेहतर नजर आ रही है किससे, ऑकलैंड से। लेकिन गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे जो मामला है ना वो बराबरी का नजर आ रहा है। तो भाई लोग आज के match में क्या होगा चलो जानते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना तो बनता है ना, क्योंकि आपका भाई आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत करता है।
और आपका भाई कोई हीरो या सेलिब्रिटी भी नहीं है, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई है, तो अपने भाई का सपोर्ट आपको ही करना पड़ेगा। और क्या ही करना, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो सारे एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस match की बात करते हैं, जो match है ना वो 35 एंड 65 का, 35 टीम ऑकलैंड और 65 टीम वेलिंगटन। तो अगर आप यहाँ पे चाहें जो मजबूत टीम है वेलिंगटन उसके साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं अपनी बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है जो ये match है ना टीम ऑकलैंड अपने नाम पे कर सकता है। इसमें रिस्क है, अगर आप रिस्क ले सकते हैं तो मेरे साथ आ सकते हैं, क्योंकि मेरे हिसाब से जो match है ना टीम ऑकलैंड अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना है, क्योंकि इस match की जो फाइनल prediction होगी ना वो match स्टार्ट होने के 20-25 मिनट पहले आपको मेरे Telegram पे मिल जाएगी, तो मेरा Telegram आप जरूर ज्वाइन करें। और जिन लोगों ने पहले से मेरा Telegram ज्वाइन किया ना वो बहुत ही फायदे में, तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और कैसे ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले match की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.